बॉलीवुड में चोरी चकारी कोई नई बात नहीं है। चाहे हम म्यूज़िक की बात करें, स्टोरी की बात करें, पोस्टर्स की बात करें, बॉलीवुड में हर एक चीज़ की चोरी होती है। और कई बार तो ये भी होता है कि जो सही क्रेडिट होता है वो भी नहीं दिया जाता। लेकिन आज का समय सोशल मीडिया का समय है, ऐसे में लोग भी बहुत ज़्यादा जागरूक जागरूक हो चुके हैं, सभी के सामने सारी चीज़ें मौजूद होती हैं। ऐसे में किसी से कुछ भी छुपाना पॉसिबल नहीं हो पाता, क्योंकि कोई ना कोई आपकी ये चोरी पकड़ ही लेता है। और ऐसे में अब तो मेकर्स भी खुल के सामने आने लगे हैं और ये बोलने लगे हैं कि भैया इन्होंने हमारी ये चीज़ कॉपी करी थी। बॉलीवुड के इतिहास में ऐसे कई पन्ने मौजूद हैं जहां पर इस तरह की चोरियां दर्ज हैं, लेकिन कोई इनके बारे में खुल के बात नहीं करता, क्योंकि सबको मतलब होता है पैसा कमाने से। कई बार जो ओरिजिनल क्रिएटर्स होते हैं उनको पैसा दे दिया जाता है तो वो मुंह बंद कर लेते हैं, या फिर कोर्ट के बाहर ही केस को सेटल कर लिया जाता है, वहाँ पे भी लेकिन पैसा ही इन्वॉल्व होता है। लेकिन कई लोग ऐसे भी होते हैं जो कि अड़ जाते हैं, वो अपनी क्रिएटिविटी को ज़्यादा महत्व देते हैं और ऐसे में वो ये चाहते हैं कि उनकी क्रिएटिविटी के ऊपर बिल्कुल भी आँच ना आए और कोई और उनके नाम की चीज़ को अपना नाम लगाकर ना बेच पाए। ऐसे में कई ऐसे मेकर्स हैं जो कि बार बार विवादों में घिरते रहते हैं। इनमें से एक नाम ऐसा भी है जिनका नाम है ekta kapoor, जो कि टेलीविज़न शोज़ बनाने के लिए काफ़ी मशहूर हैं। पिछले कुछ समय से मूवीज़ भी बनाना शुरू कर दी है, लेकिन इनके ऊपर भी कई सारे विवाद लगते रहते हैं, खासतौर पे इनके प्लेटफॉर्म alt balaji को लेकर, जिसके की ऊपर कई सारे ऐसे शोज़ हैं जो कि विवादों में घिर चुके हैं। फिल्म मेकर सुधांशु सरिया ने शुक्रवार को एक पोस्ट के जरिए अपनी शॉर्ट फिल्म love और alt balaji की his story से एक जैसे होने की बात शेयर की थी। बाद में विक्रमादित्य मोटवाने ने इसके लिए कंपनी की निष्क्रियता को लेकर आलोचना भी की थी। आखिरकार alt balaji ने रविवार सुबह इसके लिए माफ़ी मांगी और पोस्टर हटा लिया। मोटवाने ने टीम बालाजी की आलोचना करते हुए सोशल मीडिया पर पोस्ट किया था कि ये बेहद शर्मिंदा करने वाला है कि माफ़ी मांगने की जगह प्रोडक्शन हाउस लगातार वही आर्ट वर्क अपने सोशल मीडिया पर डिस्प्ले कर रहा है। मोटवाने ने लिखा था कि ये कुछ उस तरह लगता है कि alt balaji की इंटर्न ने गूगल पर सेम सेक्स फिल्म की वर्ड सर्च किया हो और पहले ही पोस्टर जो उससे मिला हो उसकी शक्ल सूरत बदल दी। मैंने इंटर्न कहा क्योंकि मैं यकीन नहीं कर सकता कि इंडस्ट्री के प्रोफेशनल और ईमानदार की कमी हो गई है। क्या मैं मजाक कर रहा हूँ? इंटर्न हज़ार गुना बेहतर हैं, हालांकि बालाजी को ऐसा करने का इतिहास रहा है। स्टेटमेंट जारी करके alt balaji ने उस पोस्टर को हटा दिया। हालांकि इसके चंद घंटे बाद ही alt balaji ने एक स्टेटमेंट जारी किया जिसमें कि टीम ने love से माफ़ी मांगते हुए पोस्टर्स अपने सोशल मीडिया हैंडल से डिलीट कर दिए। पोस्ट में लिखा है कि नौ अप्रैल को हमने his story का पोस्टर रिलीज़ किया जो कि सुधांशु सरिया की love के पोस्टर से मिलता जुलता है। ये केवल एक संयोग नहीं कहा जा सकता, ये हमारी डिज़ाइन टीम का एक हिस्सा था, इसलिए हम माफ़ी मांगते हैं। हम हर डिज़ाइनर की क्रिएटिविटी की रिस्पेक्ट करते हैं और उनकी प्रतिभा का अपमान नहीं करेंगे। हमने अपने सभी प्लेटफॉर्म से पोस्टर को हटा लिया है और हम विनम्रतापूर्वक love के सुंदर पोस्टर के निर्माण में शामिल कलाकारों से माफ़ी मांगते हैं। ऐसा नहीं है कि ये मूवी कोई पहली बार एक ऐसी मूवी सामने है जिसका कि पोस्टर कॉपी किया गया हो, या फिर ऐसा नहीं है कि ekta kapoor की ये कोई पहली बार है कि भाई कोई पोस्टर कॉपी किया गया हो। ekta kapoor की जल्दी ही ये जो मूवी रिलीज़ होने वाली है स्टोरी, इसको लेकर पोस्टर को लेकर जो विवाद था वो हो ही चुका है, माफ़ी मांगी जा चुकी है। लेकिन कई लोगों द्वारा आलोचना करने के बाद ekta kapoor के प्लेटफॉर्म ने इससे माफ़ी मांगी थी, सबसे बड़ी बात ये है। लेकिन कई ऐसी मूवीज़ हैं जिसको कि वो कॉपी कर चुके हैं। आइए जानते हैं कि वो आखिर पोस्टर कौन से थे। जजमेंटल है क्या? साल दो हज़ार उन्नीस में रिलीज़ हुई जजमेंटल है क्या पहले अपने टाइटल फिर पोस्टर के चलते कई बार विवादों में आई। पोस्टर सामने आने पर हंगरी की एक डिज़ाइनर फ्लोरा ने मेकर्स पर उनका आर्ट चोरी करने को लेकर आरोप लगाया था। फ्लोरा ने ओरिजिनल पोस्टर और फिल्म के पोस्टर को शेयर करते हुए लिखा कि इस मूवी पोस्टर में मेरा आर्ट वर्क चोरी किया गया है। कोई क्या बताएगा कि क्या ये क्या हो रहा है? ये ठीक नहीं है। ekta kapoor के प्रोडक्शन हाउस में बनी इस फिल्म में कंगना रनौत और राजकुमार राव लीड रोल में थे। The married woman. हाल ही में alt balaji पर रिलीज हुई the married woman दो महिलाओं के समलैंगिक रिश्ते की कहानी थी। ये फिल्म अपने टॉपिक के अलावा चोरी किए पोस्टर के चलते भी लोगों की आलोचना का शिकार हुई। फिल्म का पोस्टर सामने आते ही सोशल मीडिया यूजर्स ने ओरिजिनल पोस्टर शेयर करके मेकर्स पर चोरी का आरोप लगाया। जहां फिल्म का एक पोस्टर इंगमार बर्गमान की फिल्म परसोना से कॉपी किया गया था, वहीं दूसरा पोस्टर हूबहू केट विंसलेट की फिल्म एमोनाइट से मिलता जुलता था। मैं हीरो बोल रहा हूँ। पार्थ समनाथ जल्द ही ekta kapoor के बैनर तले बन रही फिल्म मैं हीरो बोल रहा हूँ के साथ वेब डेब्यू करने वाले हैं। हाल ही में सीरीज़ का एक पोस्टर जारी किया गया था जिसमें एक्ट्रेस पत्रलेखा नजर आ रही थी। ये पोस्टर हूबहू नेटफ्लिक्स की सीरीज़ हॉलीवुड से मिलता है। ये सीरीज़ दो हज़ार बीस में रिलीज़ हुई थी, जिसका पोस्टर में हीरो बोल रहा हूँ फिल्म से कॉपी किया गया लगता है। तो इस तरीके से ये कोई पहली बार नहीं है कि ये कॉपी का कोई मामला सामने आया हो ekta kapoor से जुड़ा हुआ। कई सारे ऐसे मामले हैं जो कि सामने आ चुके हैं और बाकी के जो चोरी चकारी के मामले हैं वो है ही सही। न जाने बॉलीवुड कब क्रिएटिविटी को सराहना शुरू करेगा और अपने दम पर चीज़ें करना शुरू करेगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये बात समझ में आई होगी। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।